हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन पर क्लिक कीजिए नए नए वीडियोज देखने के लिए नमस्कार दोस्तों जरहट के हिंदी में आप सभी केकबा फिर से स्वाकत है दोस्तों चानक के नीती में बताया गया है कि चार तरह से साथान रहने वाला इंसान हर परिशानी से हमेशा तूर बना रहता है चानक के नीती के दस्वें अध्या के दूसरे शुलोग में चार तरह की साथानियों के बारे बताये गया है ये साथ्धान या हर इनसान की शारीरिक और मांसिक आदोते से जुड़ी होती है चाणकक के ने बताया कि हर माامले में साथ्धान रहने वाला इनसान कई तरह की परिशानियों से बचा रहता है वहीं buddhiamान लोग साथ्धान रहने की उन्नıtे भी करते हैं चानक के जी कहते हैं कि कपड़े से सुद्ध करके जल पीने वाला वैक्ति कभी शारिरिक रूप से परेशान नहीं होता। इसी तरह तीन अन्य बाते बताई गई हैं जिनको अपनाने से बाद में पच्ताना नहीं पड़ता। आईए जानते हैं। दोस्तों चानक के कहते हैं कि कहीं भी पैर रखने से पहले अच्छी तरह देख लेना चाहिए। ऐसा करने से चोट या दुरगटना नहीं होती। कई लोग ऐसा नहीं करने पर परिशान होते हैं। इसके अलावा चानक के नहीं बताए कि जो वेक्ति सास्तर से सुद्ध वाक के भूलता है वे कभी परिशान नहीं हो सकता। यानी जो वेक्ति सही और गलत को जान कर सोच समझ कर कोई बात कहता है। उसके बाद में कभी उस वेक्ति को पच्छताना नहीं पड़ता। वहीं मन से सोचकर कार्वे करने वाला इंसान तरक्की करता है यानि सही कोई भी काम करने से पहले सही या गलत या उस काम के नतीजे के बारे में पहले से सोचने वाला इंसान हमेशा तरक्की करता है दोस्तों आज हमने आपको बतायेगी व्यक्ति को किस तरह से साफधान रहना चाहिए जिससे वैं कभी परिशान ना हो तो हमें उम्मीद है कि आज की जहानकारिया को काफी पसंदाई होगी और इसी तरह की वीडियोज देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना न भोले धन्यवाद